रामटेक तहसील के पवनी वन परिक्षेत्र अंतर्गत आने वाले हिवरा बाजार के करीब मोगरकसा, जो पक्षी अभ्यारण्य के नाम से जाना जाता है, यहाँ के संरक्षित जंगल के कंपार्टमेंट नंबर 438 में 27 वृक्षों की कत्ल कर उनसे 46 खोड़ के टुकड़े बनाए गए। यह सभी प्रक्रिया रात के समय की जा रही थी।
पिछले कुछ दिनों से इन आरोपी द्वारा रात में लेबर और ट्रैक्टर लेकर जंगल में जाने का कार्यक्रम शुरू रहता था और ट्रैक्टर द्वारा यह माल हिवरा बाजार साले की नर्सरी के पास के खेत में, जो खेत चीतामन मेहर आरोपी को ठेके से दिया हुआ था, वहां पर यह माल लाकर डंप किया जाता था। परंतु अचानक एक दिन माल लाते समय ट्रैक्टर अचानक जंगल में फंस गया और घटना दूसरे दिन उजागर हो गई। यह जंगल पक्षी अभ्यारण्य होने की वजह से वन विभाग द्वारा पिछले दो तीन महीने से इस जंगल में काम भी शुरू था, परंतु इतनी बड़ी घटना वन विभाग के कर्मचारियों को देरी से मालूम होना इसमें किसी प्रकार का संदेह पैदा करता है। मोगरकसा के संरक्षित वन में सागौन के पेड़ों की अवैध कटाई, छह आरोपियों को वन विभाग ने पकड़ा। रामटेक तहसील में पवनी वन परिक्षेत्र अंतर्गत आने वाले मोगरकसा को पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया है। कुल 27 सागौन के पेड़ वहां अवैध रूप से काटे गए हैं। कंपार्टमेंट नंबर 438 में कुल 27 पेड़ काटे गए हैं। वन विभाग के कुछ कर्मचारियों के ध्यान में आया कि 27 सागौन के पेड़ों को काटा, लेकिन आधा लकड़ा वन विभाग से गायब था, जिससे वन विभाग में हड़कंप मच गया। अधिकारियों ने घटनास्थल का दौरा किया तो पाया कि हिवरा बाजार की सालाई के नर्सरी के पास के खेत में एक खेत में कुल 33 कोले मिले, जहां पता चला कि यहाँ रमाचंद्र शिंगाड़े का खेत है और खेती आरोपी सालाई निवासी चिंतामन मेहर बत्तीस वर्षीय खेत पर खेती कर रहा है, एक ठेका पद्धति के आधार पर। वन विभाग के कर्मियों ने माल एकत्रित किया और उन्हें पवनी डिपो में दो ट्रैक्टर द्वारा माल लाकर जब्त किया। माल की लगभग कीमत एक लाख अट्ठावन हजार रुपए है। उसने कबूल किया कि उसने पेड़ काटा था, लेकिन फिर भी प्रमुख आरोपी वन विभाग अपराधी की जांच करने में सक्षम नहीं है, क्योंकि वह अभी तक इस तरह की अवैध कटाई के सटीक स्थान की जांच नहीं कर पाया है। इससे पहले भी वनों की कटाई की इस तरह की घटनाएं अक्सर क्षेत्र में होती है, लेकिन आरोपी का समय पर पता नहीं चल पाया है। पर इस बार आरोपी मिल गए हैं। जंगल से खेत लगभग आठ किलोमीटर दूर, वहां से आवागमन करने के लिए ट्रैक्टर का उपयोग किया गया है। वाहन को जब्त नहीं किया गया है। वन विभाग ने छह लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ जारी है। मोगरकसा एक पक्षी अभ्यारण्य क्षेत्र है। वन विभाग पिछले दो महीने से क्षेत्र का दौरा कर रहा है। यदि वन विभाग इस बात की गहन जांच करता है कि एक किलोमीटर की दूरी पर सागौन की अवैध रूप से कटाई कैसे की गई, तो इसकी संभावना है कि इस रैकेट में बड़ी मछलियां मिलेगी।
जानकारी मिली कि लगभग माह पहले जहां यह घटना हुई, वहां से लगभग एक किलोमीटर की दूरी पर अवैध रूप से सागवान की कटाई की गई थी। उसी को बचाने के लिए वन विभाग के कर्मचारियों ने जो टूट थे वह टूट को जमीन लेवल के साथ काट दिया। वह सबूत मिटाने की कोशिश की गई। वह इस घटना को दबाने की कोशिश की गई। इस घटना की भी जांच करने की मांग क्षेत्र के नागरिकों के द्वारा की जा रही है। वन परिक्षेत्र अधिकारी से पूछताछ करने पर उन्होंने कहा कि यह बहुत ही गंभीर मामला है और इसकी पूरी जांच की जाएगी। बाकी शेष आरोपियों को भी गिरफ्तार किया जाएगा। वह इस मामले में उपयोग में लाए गए वाहन और हथियार को भी जब्त किया जाएगा। आगे की कार्रवाई के लिए टीम का गठन किया गया है। BCN news के लिए पवनी देवलापार से हरीश वैदिक की रिपोर्ट।